हेलो स्कॉलर्स आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे आदर्शवाद के बारे में इससे पहले हम प्रकरतिवाद को पढ़ चुके हैं प्रकरतिवाद और आदर्शवाद ये दोनों विचारधानाएं एक दूसरे के बिल्कुल ओपोजिट हैं जो कुछ आपने प्रकरतिवाद में पढ़ा था यहां पर आदर्शवाद में उसका बिल्कुल ओपोजिट थिंकिंग दर्शाही गई है ठीक है ठीक है इनके अलावा आदर्शवात के और भी followers हैं जिन्होंने आदर्शवात को आगी बढ़ाया वो कौन-कौन है जान लेते हैं इसमें भी दो प्रकार के विचारक हैं या दो प्रकार के followers हैं पहले हैं पास्चातिय यानके foreign countries से जो थे और दूसरे हैं भारतिय विचारक जो हमारे Indians थे पास्चातिय विचारकों में सबसे पहले नाम आता है प्लेटों का जिन्होंने इसका प्रतिपादन किया था इनके अलावा अरस्टू, डेकार्टे, स्पिनोजा, बर्कले, कांट, हीगेल, शापनहावर, जेंटाइल ये सब थे पास्चातिय विचारक जिन्हों ने आदर्शवाद पर काम किया था या फिर जिनके थिंकिंग कैसे थी आदर्शवादी थी, दूसरे हैं भारतिय विचारक, इन में कौन को नाते हैं, महात्मा गांदी, स्वामी विवेकानंद, रविन नाथ टैगोर, और महार्शी अर्विन, ठीक है फ्रेंस, तो लास्ट देखें, आपके घर में, फैमिली में अलग-अलग मेंबर होंगे, सभी की थिंकिंग अलग-अलग होती है, ठीक है, उसी पिरकार से यहाँ पर जितने भी स्कूल और फिलोसोफी हैं, उनके अंतरगत जितने भी विचारक आते हैं, सबकी थिंकिंग अलग-अलग होती है, य इसी तरह से जब आप इनको पढ़ें, तो आपको एक mentality अपनी बना लेनी है, for example, जैसे आप आदर्श्वाद पढ़ रहे हैं इस समय, तो आप अपने family में family कर किसी भी एक member को choose कर लिजे, कि हाँ, ये आदर्श्वादी हैं, ठीक है, बेशक वो आदर्श्वादी ना हो, पर आप मान सकते हैं, तो जितने भी character sticks या पर जितने भी विशेषता हैं, आप यहाँ पर पढ़ेंगे, आदर्श्वाद से संबंदित, उन सब को आप सोचिए, ठीक है, ये हमारे इस family member की हैं, ठीक है, इसी तरह से प्रकरतिवाद के लिए, एक किसी दूसरे family member को चुनिए हमारे पापा है, मम्मी है, या फिर भाई है, या sister है, कोई भी हो सकता है, ठीक है, बलकि हमारे family में कोई न कोई ऐसा होता है, जिसकी thinking थोड़ी आदर्शवादी होती है, मतलब जो आद्यात्मिक टाइप का होता है थोड़ा, और कोई-कोई प्रकरतिवादी जैसे होते हैं, जो इश्वर में विश्वास नहीं रखते हैं, बलकुल भी, ठीक है, नास्तिक टाइप के होते हैं, तो इस तरीके से आप इन schools of philosophies को याद रख सकते हैं, और ये trick काम करेगी, 100% काम करेगी, आप एक बार try करके देखिएगा, ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं आगे आदर्शवाद के बारे में, नेक्स्ट है आदर्शवाद का अर्थ, आदर्शवाद शब्द जो है, वो दो शब्दों से मिलकर बना है, मतलब कि जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं, आईडियलिज्म, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला है आइडिया, और दूसरा है इस्म, यहाँ पर L word का जो वाद इस प्रकार से इसका क्यारत हुआ विचारवाद या इसे हम आदर्शवाद भी कहते हैं इसके अलावा प्रत्य वाद भी इसको बोला जाता है इसके अलावा भी आपको इसके और नाम मिल जाएंगे जैसे आध्यात्म वाद भी हम आदर्शवाद को बोलते हैं ठीक है फ में हमें questions मिल जाते हैं exam में जैसे एक side आपको आदरशवाद, प्रकरतिवाद, माक्सवाद इस तरह से सारा sequence दिया होगा और दूसरी side आपको for example जैसे यहाँ पर एक line दी हुई है ब्रह्माण, बुद्धी एवं इच्छा की अभिवेक्ति है इस तरीके का line आपको दूसरी side दे दी जाएगी तो इनको matching करने के लिए आपको बूला जाएगा इसी तरह से कोई प्रकरतिवाद से related कोई एक line उठा करके वो लोग आपको दे देंगे तो इसलिए मैंने यहाँ पर इंक्लूट किये हैं ताकि आपके mind में यह चीजे रहें तो चलिए पढ़ लेते हैं आदर्शवाद का सार यह है कि ब्रह्माण, बुद्धी एवं इच्छा की अभिवेक्ति है देखिए जो आदर्शवाद है वो पूर्ण रूप से विचारों पर आधारित है सबसे ज इसके विचारों प्रत्य थीखा अन्यक्ति बह्ते हैं वह लिक्ति में व्यूर्ण ब्रह्माण बुद्धी इवं इच्छा की अभिवेक्ति है यह पूरा ब्रह्माण हैं हमारी बुद्धी ओ सिर्व इच्छा इन दोनों से ही इनका परिणाम है विग्व देखित इस्थाई तत्व की प्रकर्ति कैसी है मानसिक है विश्व का इस्थाई तत्व इन्होंने किसे माना है इश्वर को माना है इस्थाई यानि के जो इस्टेबल है उसको तो उसकी प्रकर्ति नेचर कैसा है उसका मानसिक है ठीक है नेक्स्ट है बोतिक्ता की बुद्धी द्वार व्याख्य की जा सकती है I hope it is understood next देखते हैं आदश्वादी दर्शन के कैई भिन रूप हैं किन्तु सभी के पीछे यही विचार है कि मन या आत्मा जगत की सारवस्तु है और सची वास्तविक्ता मानसिक होती है जगत की सारवस्तु किसे वो लगया है मन या आत्मा को चुकि यह आद्ध्यात्मिक है आद्ध्यात्मिकता में विश्वास रखता है इसलिए यह मन और आत्मा को भी महत्व देता है और सची वास्तविक्ता कैसी है मानसिक है जैसा कि हम आपको बता ही रहे हैं सारा माइंड का खेल है यहाँ ठीक है आगे देखते हैं आदर्शवाद की तत्व मिमानसा क्या है जिस प्रकार से हमने प्रकरतिवाद की तत्व मिमानसा पढ़ी थी और बहुतिक जगत को ऐ सत्य माना है जो भी हमारा materialistic world है उसको इनोंने ऐ सत्य माना है सत्य कोन है विचार और आत्म या फिर प्रत्य भी हम कह सकते हैं इसके अलावा आदश्वात की अनुसार सत्य की प्रकर्ति कैसी है आंत्रिक है जो reality है जो वास्तविक्ता है उसकी प्रकर्ति कैसी है आंत्रिक है जब हमने प्रकर्टिवाद को पढ़ा था वहाँ पर सत्य की प्रकर्टि कैसी बताई गई थी बहाई यह बताई गई थी दो प्रकर की प्रकर्टि हमने पढ़ी थी वहाँ पर एक भोतिक प्रकर्टि और एक मानव प्रकर्टि तो प्रकर्टिवाद ने किसे महत्व दिया था बोतिक प्रकर्टि को और यह यहाँ पर किसे बहतव देता है मानब प्रकर्टि को क्योंकि मानब प्रकर्टि कैसे होती है आंत्रिक होती है ठीक है friends तो हो गया या उसका बिलकूल opposite next देखते हैं आद्ध्यात्मिक चिंतन पर यह बल देता है क्योंकि ये इश्वर में विश्वास रखता है ना इसलिए तो प्रकरतिवाद इश्वर में विश्वास नहीं रखता था तो वो अध्यात्मिक्ता को बिल्कुल फिजूल की चीज समझता था नेक्स्ट देखते हैं आदर्शवाद की ज्यान मिमानसा क्या है फ्रेंट से एक बात ध्यान रखेगा आदर्शवाद जो है वो एक ज्यान मिमानसा का दर्शन है कि बहुत इंपोटेंट चीज है बात है आप इसे ध्यान रखेगा और जो प्रकरतिवाद है वो किसका दर्शन है वो तत्व मिमानसा का दर्शन है ठीक है? क्योंकि वो तत्वो को महतफून बानता है और यहाँ पर ग्ञान से सब्बंदीथ है जितना भी आदरश्वाद है ग्ञान फिर किस से related हो गया? हमारे mind से related हो गया हमारे विचारों से related हो गया ठीक है? इस लिए इस तरह से आप चीजों को connect करके पढ़ा करिए ठीक है नेक्स्ट देखते हैं वास्तविक ज्यान अब्धार्णात्मक होता है तथा अब्धार्णाय बोधिक होती हैं अब्धार्णाय जो हम concept यहाँ पर ले सकते हैं प्रत्य वही बाते आ रही हैं गूंगूंग पर सिर्फ words को change करके यहाँ पर बताया गया है तो वास्तविक ज्यान कैसा है अब्धार्णात्मक है और अब्धार्णाय कैसी हैं बोधिक हैं intellectual हैं नेक्स्ट देखते हैं प्लैटो ने आत्मनिस्ट अब्धार्णाओं को वस्तुनिस्ट अब्धार्णाओं में परिवर्तित करके विचारों की संग्या दी है विचारों क पहले सुक्रात का समय था उस टेमपल सुक्रात ने दोनों को ही महत्वपूर्ण माना था किस-किस को विचार को और वस्तु को अर्थात एब भूतिकता को और भूतिकता को दोनों को महत्व उस समय था किन्तु जब प्लेटो आया तो प्लेटो ने सुक्रात की जो वस्तुनिस्ट अवधार्णा में परिवर्थित करके किसकी संग्या दे दी उसे? किसका नाम दिया? विचार वस्तुनिस्ट अवधार्णा में परिवर्थित कर दिया आत्मनिस्ट अवधार्णा को और उसको क्या नाम दिया? विचारों का नाम दिया तो आत्मनिस्ट अफधार्णा से यहां पर आर्थ है, इंद्रियों के दुआरे जो ग्यान अर्जीत किया जाता है, वस्तु जगत का जो ग्यान है, उससे संबंदित है, यह किसने महतभूर माना था, सुकरात नहीं, लेकिन प्लैटो ने आकर के उसको वस्तुनिस्ट बना दि इंद्रिय जन्ये, सम्मति जन्ये और चिंतन जन्ये, इंद्रिय जन्ये जन्ये ग्यान होता है, जिसे हम इंद्रियों के द्वारा ग्रहन करते हैं, टच करके, स्मेल करके, महसूस करके, ठीक है, कानों से सुनकर, तो यह सारे ग्यान कों से हैं, इंद्रिय जन्ये जन्ये जन् प्रमान के आधार पर जो हम ग्यान ग्रहन करते हैं, आपने फिस्ट पेपर में पढ़ा होगा जो लोजिकल रीजनिंुंग की जो यूनिट है उसमें उसमें प्रमान के नाम सी जो टॉपिक दिया गया है उसमें अनुमानवान दिया गया है, aults उसी से संबंदित है ये अनुमान जो भी अनुमान के दुआरा हम ग्यान ग्रहन करते हैं वो कैसा होता है सत्य भी होता है और रह सत्य भी होता है क्योंकि जो हम अनुमान लगा रहे हैं वो सच भी हो सकता है और घलत भी हो सकता है लेकिन जो चिंतन जन्य ग्यान है जो हम सोच के जिस ग्यान को अरजित करते है वो हमेशा कैसा होता है सत्य होता है यह किस ने माना है आदरशवाद ने माना है यह हम कह सकते हैं प्लैटो ने बताया है तो नेक्स्ट आगे देखते हैं आदरशवाद की मूल्य मिमान सा अब आदर्श वात की अनुसार मूल्य कौन-कौन से होते हैं मूल्य यहाँ पर तीन प्रकार के बताए गए है सत्य, शिव और सुंदर या फिर सत्यम, शिवम और सुंदरम यहाँ पर नाम दिया गया है इन तीनों मूल्यों को प्राप्त करने के लिए वेक्ती को ज्यान ज्यान अर्जित करना पड़ता है ज्यान के द्वारा उसे किसका कौन सा मूल्य प्राप्त होगा सत्य है ठीक है और चेस्टा या फिर प्रियत्न हम जिसे बोलते हैं उसके द्वारा वेक्ती किस ग्यान को प्राप्त करता है किस मूल्य को प्राप्त करता है शिवम को ठीक है इसके अलावत जो इच्छा है इच्छा के द्वारा वेक्ति किसको प्राप्त करता है सुन्दरम को तो यह सारी तीनों मांसिक क्रियाओं हैं इन तीनों मांसिक क्रियाओं के द्वारा इन तीन अंतिम मूल्यों को वेक्ति की ग इश्वर का ग्यान या फिर प्रमात्मा का ग्यान तो यह थी आदरशवाद की मूले मिमान सा बहुत सिंपल सी है इजी सी है नेक्स्ट देखते हैं इसके मुख्य बिंदू में पॉइंट्स हमने क्या क्या इसमें डिसकस किये क्या-क्या आउटकम निकल के आया हमारे डिसकस्शन से वो हम यहाँ पर एक बार रिवाइस कर लेते हैं ठीक है यह ब्रमान इश्वर्दवारा निर्मित है यह सारे पॉइंट बहुत इंपोटेंट है ने याद रखिएगा पूरा सब कुछ जितना भी अभी तक पड़ा है उसका निचोड इसी में है आदश्वात का मनुष्य संसार की सर्फ्स्रेश्ट रचना है भोतिक जगत की अपेक्षा आध्यात्विंग जगत श्रेश्ट है वस्तु की अपेक्षा विचार को महत्व दिया गया है निगमन चिंतन का यहां पर उपयोग किया गया है जो प्रकरती वाद है उसमें आगमन चिंतन को महत्व दिया जाता था इंडक्टिव रीजनिंग यहां पर किसको दिया जा रहा है डिडक्टिव रीजनिंग को वेक्तित्व के विकास का महत्व है भिन्नता में एक्ता के सिद्धान्त का समर्थन आदर्श्वादी करते हैं आत्मा एक आध्यात्मिक तत्व है और परमात्मा सर्वस्रेस्ट आत्मा है प्रमात्मा है वहालि आत्मा का ग्यान सर्वोच है सब्से अच्छा ग्यान कौनसा है आत्मा का ग्यान है यहाँ पर आदर्श्वाद कंपलीट हुआ अब इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे आदरशवाद और सिक्षा के बारे में तो थैंक्स पूर वोचिंग माई वीडियो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और बने रहे हैं हमारे चैनल के साथ मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में सी यू सून